congress अध्यक्ष राहुल गांधी अपने नेताओं से विवादित बयान देने से परहेज करने को कह चुके हैं, लेकिन उनकी सलाह का पार्टी नेताओं पर कोई खास असर होता दिखाई नहीं दे रहा। ये हाल तब है जब कई चुनावों में पार्टी को अपने नेताओं के बयानों की भारी कीमत चुकानी पड़ी है। ऐसे में सवाल उठने लगे हैं कि क्या दो हज़ार उन्नीस में नेताओं के बिगड़े बोल बढ़ाएगी कांग्रेस की मुश्किलें? क्या दो हज़ार उन्नीस में राहुल गांधी का सपना तोड़ेंगे कांग्रेस के बयानवीर? दरअसल पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेस सांसद shashi tharoor के बाद महाराष्ट्र के सोलापुर से विधायक और पूर्व केंद्रीय मंत्री sushil kumar shinde की बेटी praniti ने कांग्रेस को मुसीबत में डालने वाला बयान दिया है। कांग्रेस के दोनों ही नेताओं ने पीएम मोदी को लेकर विवादित बयान दिए हैं। बेंगलुरु में एक पत्रकार के हवाले से आर एस एस के एक नेता के बयान का जिक्र किया। थरूर ने दावा किया कि संघ के एक नेता ने एक पत्रकार से कहा कि मोदी शिवलिंग पर चिपके बिच्छू की तरह हैं, जिसे ना तो हटाया जा सकता है और ना ही चप्पल से मारा जा सकता है। वहीं सोलापुर में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए praniti ने कहा कि हमारे देश में एक नया डेंगू मच्छर आया है जिसका नाम है मोदी बाबा। सबको बीमारी हो रही है, उस वजह से इसको झूठ बोलने की बीमारी लगी है। जैसे भाइयों, मैं महंगाई कम करूंगा, आपके खाते में पंद्रह लाख जमा कराऊंगा। सियासी जानकारों की माने तो ये पहली बार नहीं है जब shashi tharoor के बयान की वजह से कांग्रेस को बैकफुट पर आना पड़ा हो, लेकिन अगर यही हाल रहा तो कांग्रेस नेताओं के ये बयान आगामी लोकसभा चुनाव में पार्टी पर भारी पड़ सकते हैं और राहुल के बीजेपी को सत्ता से उखाड़ फेंकने के सपने को पलीता लगा सकते हैं। बीते साल हुए गुजरात विधानसभा चुनाव में भी पार्टी नेताओं के विवादित बयान के चलते कांग्रेस को भारी कीमत चुकानी पड़ी थी और सत्ता उसके हाथ आते आते रह गई। हालांकि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने पार्टी नेताओं को इस तरह की बयानबाजी से परहेज करने को कहा था, लेकिन उनकी अपील का कोई खास असर होता दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि कांग्रेस अपने इन नेताओं की बयानबाजी पर किस तरह से लगाम लगाती है। India News Viral की रिपोर्ट।